Good morning students, LAKSHYA में आप सभी का स्वागत है। मैं एस के भारती ऑटोमेशन के लेक्चर में आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं ऑटोमेशन में एक नया टॉपिक लेके आया हूँ। टॉपिक का नाम है basic component of automation system. इसके पहले आप लोगों ने दो तीन टॉपिक पढ़ रखा है। ऑटोमेशन क्या होता है, नीड ऑफ ऑटोमेशन पढ़ रखा है, बेनिफिट ऑफ ऑटोमेशन पढ़ रखा है, ठीक है। तो अब हम लोग के पास एक नया टॉपिक आ रहा है। इस टॉपिक का नाम है basic component of automate automation system. जब कोई ऑटोमेशन सिस्टम हम बनाते हैं तो उसमें कुछ एलिमेंट की आवश्यकता होती है। कोई भी चीज़ बनाने में बिना एलिमेंट का कोई चीज़ बनता नहीं है। सही बात यही है सर कि बिना एलिमेंट का कोई चीज़ नहीं बन सकता है। तो इसी तरीके से हम जो ऑटोमेटेड सिस्टम बनाने वाले हैं इसमें कुछ बेसिक एलिमेंट्स हमको होने ज़रूरी हैं। उन एलिमेंट का उपयोग करके आप ऑटोमेटिक सिस्टम डिजाइन कर सकते हैं। तो उसी चैप्टर को हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आ, अभी जो वीडियोस बन रहा है ये व्हाइट बोर्ड पे है। इसका मतलब नहीं कि व्हाइट बोर्ड पे ही आएंगे। एक्चुअली में कुछ मेरे डिजिटल बोर्ड में वर्क्स चल रहे हैं, कोचिंग क्लासेस में वर्क्स चल रहे हैं, ऑफलाइन कोचिंग में, तो वहाँ पर अभी वीडियोस नहीं बन सकता है। तो रेगुलरिटी को मेंटेन करने के लिए मैं यहाँ पर आपके पास व्हाइट बोर्ड में आ रहा हूँ। तो कंटेंट वही है, नॉलेज वही है, बट सिर्फ बोर्ड चेंज हुआ है। इसका मतलब ये नहीं कि हम व्हाइट बोर्ड पे आ रहे हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन दोनों में कंटेंट अच्छे नॉलेज के साथ मिलेगा आपको, ठीक है। बस समझने का फेर है। चलिए, तो टॉपिक का नाम क्या है? Basic component of automation system. Basic component क्या कहता है? मतलब किसी भी ऑटोमेटिक सिस्टम को बनाने के लिए जो बेसिक कंपोनेंट या एलिमेंट्स होते हैं वो कौन-कौन से हैं। तो बेसिक एलिमेंट्स यहाँ पर पांच टाइप के मिलते हैं। पहला का नाम है एक्शन एलिमेंट, दूसरा नाम है सेंसिंग एलिमेंट, तीसरा नाम है कंट्रोल एलिमेंट, चौथा जो नाम है उसका नाम है डिसीजन एलिमेंट, पांचवा जो नाम है उसका नाम है प्रोग्राम। यानी इन पांचों को अच्छे से ध्यान दीजिएगा। यही पांचों एलिमेंट्स को हम लोग थोड़ा धीरे-धीरे एक्सप्लेन करेंगे। मैं सभी के बारे में दो-दो लाइन, तीन-तीन लाइन लिख रखा हूँ, ठीक है। ये आ, किसी भी ऑटोमेशन सिस्टम को बनाने में यूज होता है ये एलिमेंट्स। जैसे किसी भी चीज, कोई एलिमेंट होता है ना, एलिमेंट को मिलाने से एक कंपाउंड बन गया और कंपाउंड के बाद वो काम करना शुरू कर देता है। वैसे ही ऑटोमेशन अगर आपको बनाना है तो ऑटोमेशन के लिए ये पांच लोग बहुत ही बड़े रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाते हैं। तो ये सर क्या हैं और इनको डिटेल कैसे करना है, एक एक करके मैं आपको समझाने जा रहा हूँ। चलिए, कोई भी ऑटोमेशन सिस्टम आप बनाना चाह रहे हैं, ठीक, कोई भी ऑटोमेटिक सिस्टम आप बनाना चाह रहे हैं, तो आप सबसे पहले क्या सोचते हैं? जैसे सबसे पहले ये सोचते हैं कि उसको किस एनर्जी से चलाया जाए, ठीक। सबसे पहले यही सोचते हैं उसको कौन सी ऊर्जा दी जाए। बिना ऊर्जा का तो वो काम करेगा नहीं। यस, बिना ऊर्जा का तो वो काम करेगा नहीं।
यस, और उसी, उसी को उस ऊर्जा देने वाले यहाँ जो हो रहे हैं, ऊर्जा किस ऊर्जा से चलाया जाए, उनको नाम यहाँ पर रखा गया, उनका नाम है एक्शन एलिमेंट। क्या नाम रखा गया? एक्शन एलिमेंट। आप देख रहे होंगे इसका नाम रखा गया एक्शन एलिमेंट। ठीक, मैंने लाइन बाय लाइन पढ़ देना है, मैं पढ़ दूंगा, अच्छे से पढ़ूंगा और वन वर्ड बाय वर्ड समझाऊंगा भी, लेकिन समझिए मैं एक ऑटोमेटिक सिस्टम बना रहा हूं, तो ऑटोमेटिक सिस्टम के लिए हमें सबसे पहले एक्शन एलिमेंट चाहिए। तो आप क्वेश्चन पूछेंगे क्यों एक्शन एलिमेंट चाहिए सर, क्या करना है एक्शन एलिमेंट से? तो आप बोलेंगे सर एक्शन एलिमेंट, अ, क्या करता है। सोचिए, मैं एक, एक दो एग्जांपल ले रहा हूँ एक्शन एलिमेंट। मान लिया मेरे पास एक बहुत बड़ी मशीन है, ठीक, मशीन को चलाने के लिए मोटर लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? मोटर। अरे भाई मोटर को चलाने के लिए ऊर्जा दोगे ना, बिना ऊर्जा का मोटर चलने लगेगा? अरे नहीं सर, वो मोटर को चलाने के लिए तो आपको एनर्जी देना पड़ेगा। हाँ, मोटर को चलाने के लिए आपको एनर्जी देना पड़ेगा, और यहीं पर हमारा एक्शन एलिमेंट काम करना शुरू करता है। तो एनर्जी देने के लिए आपको क्या करना है, सोचिए एनर्जी कहाँ से दीजिएगा। तो सबसे पहला यहाँ पर कहता है, ठीक है मैं पढ़ता हूँ पहले, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ। Action element are those part of an automated system that provide energy to achieve the desired task. किसी भी ऑटोमेटेड, ऑटोमेटेड सिस्टम का एक्शन एलिमेंट वह पार्ट होता है जो उस ऑटोमेटेड सिस्टम को ऊर्जा प्रदान करता है, एनर्जी देता है। बिना एनर्जी का तो काम नहीं करेगा, यस नहीं करेगा। जैसे मैंने अभी एक मशीन बताया, मोटर। मोटर क्या करता है? घूमता है। मोटर को घुमाने के लिए तुमको उसको MECHANICAL वर्क देना है। यस, MECHANICAL वर्क इंजन से होता है। इंजन, इंजन लगाना जरूरी है। और इंजन चलेगा किससे? पेट्रोल से। अरे भाई हाँ, डीजल से, पेट्रोल से, जो भी इस तरह का एनर्जी दीजिएगा। अब सोचिए जैसे ही उसमें हुआ, अब ये मोटर काम का क्या करेगा, तो उसमें बेल्ट लगा दो, कन्वेयर बेल्ट, उसको दूसरी मशीन को घुमाएगा। यानी पूरी तरीके से ऑटोमेटेड सिस्टम के लिए आपको एनर्जी चाहिए ही, ठीक है। तो एक्शन एलिमेंट का सबसे इंपॉर्टेंट बात है, automated system that provide energy to achieve the desired task और गोल, डिजायर्ड टास्क और गोल। इसमें अगला पॉइंट है, energy can be applied in a several different forms. Energy can be applied in a several different forms. मैंने एक एग्जांपल दिया सच है, जैसे heat to change the temperature of a room. मान लिया कि मैं अपने कमरे में रूम ठंडा है, मैं रूम का टेम्परेचर चेंज करना चाहता हूँ, तो भाई हीट एनर्जी दोगे ना, अरे इस रूम का टेम्परेचर बदलना चाहते हैं तो हीट एनर्जी दोगे, तो ही लिखा है heat to change the temperature of a room. या, या और दूसरा energy, electricity to motor, to run motor, motor को ELECTRICAL एनर्जी चाहिए, यस सर। देखिए डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस को डिफरेंट एनर्जी चाहिए, ठीक है, डिफरेंट सिस्टम को डिफरेंट एनर्जी चाहिए, इसी को तो एक्शन एलिमेंट कहते हैं। यही तो है मेरा एक्शन एलिमेंट।
यस, ठीक है। और मोटर को रन करा के क्या होगा, विच कन्वेयर्स बेल्ट को रन कराएगा, जो कि किसी भी मटेरियल को एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक मूव कराएगा। अब देखिए सर यहाँ ऑटोमेशन कैसे आया, सोचिए। यदि आप मैन मेड दुनिया में जाएँगे तो क्या होता था, सामान बना, सामान बना, अब बनने के बाद मैं बोला चलो जी इसको ट्रक में लोड करो, चलो जी इसको वहाँ रखो, तो उसके लिए आपको लेबर रखना पड़ता था। तो हम क्या करेंगे, मोटर लगा देंगे, मोटर के साथ बेल्ट लगा देंगे और मोटर को रन करा देंगे एक्शन एलिमेंट मतलब एनर्जी देके, तो मोटर रन करने लगेगा। इलेक्ट्रिकल एनर्जी दिए तो मोटर रन करने लगा, मोटर के रन के साथ हम बेल्ट लगा दिए, बेल्ट में सामान रख दिए, भाई चल रहा है वहां तक पहुंच गया, हमको किसी आदमी को नहीं बोलना पड़ा, यस कोई आदमी लेके नहीं गया। यानी यहाँ एक ऑटोमेटिक सिस्टम का सबसे प्राइमरी एलिमेंट होता है एक्शन एलिमेंट। I think आप बेहतर समझे होंगे कि एक्शन एलिमेंट मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ। किसी भी ऑटोमेटेड सिस्टम में यदि हम लोग, ठीक है, उसको चलाने के लिए जो एनर्जी देंगे, that's name is a action element, main action element है। सेंसिंग एलिमेंट की तरफ चलते हैं। Sensing mechanism measure the performance of automated system और particular property of an object. देखो सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट है सेंस करना, सेंस करना। सेंसर एक प्रकार का डिवाइस है, ढेर सारे सेंसर हम लोग पढ़ेंगे ऑटोमेशन में। ए सेंसर, बिना सेंसर के दुनिया में ऐसे बहुत सारा ऑटोमेटेड सिस्टम नहीं बनाया जा सकता है। मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, मैं अभी मॉल में गया था, एक बड़ा सा मॉल, आप भी जाते हैं मॉल, मॉल में जाइएगा तो जैसे ही दरवाजा के पास खड़ा हुए, खड़ा नहीं हुए, घुसने जा रहे हैं, वो पांच फीट दूरी से ही जान जाता है कि ये फलाना बाबू आ रहे हैं, इनके लिए दरवाजा खोल देना चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं है कि आप फलाना बाबू हैं इसलिए दरवाजा खोल रहा है, कोई भी आदमी जाएगा उसके लिए दरवाजा खुलेगा। इसका कारण है दरवाजे के ठीक सामने में आपका एक, उम, सेंसर लगा होता है। जैसे ही आप उस सेंसर के संपर्क में आते हैं, सेंसिंग एलिमेंट रिसीव करता है इंफॉर्मेशन और वो सिस्टम को दे देता है, और सिस्टम के अनुसार से जो उसका वर्क हो वो करेगा। दरवाजा खोलना है तो दरवाजा खोलेगा या कोई और काम होगा और सिस्टम उसमें जाल डाले गए होंगे जो कि आगे एलिमेंट में पता चलेगा तो पता चलेगा। तो यहाँ पर हम क्या पढ़े, सेंसिंग एलिमेंट, मतलब वो जो दरवाजा में लगा हुआ था वो सेंसर लगा हुआ है, वो क्या करता है, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है। देखिए पढ़िए, sensing mechanism measure the performance, कैसे काम करोगे उसको मेजर करता है ऑफ ऑटोमेटेड सिस्टम, और particular property of object, object के गुण को भी बताता है, सेंस करके बताता है कि ये कौन है और कैसे काम करेगा। ठीक, तो सेंसिंग एलिमेंट बहुत जरूरी है। बिना सेंसिंग एलिमेंट के अगर आप सोच रहे हैं कि ऑटोमेटेड सिस्टम हम बना दें, पॉसिबल नहीं है। ओके, इसी में एक एग्जांपल मैंने दिया थर्मोस्टेट। अगर पानी एक पाइप है, पाइप के अंदर थर्मोस्टेट डाल दिए, हाँ थर्मोस्टेट क्या होता है, टेम्परेचर को मेजर करने वाला एक डिवाइस थर्मोस्टेट। अरे थर्मामीटर का नाम सुने हो ना, यस, उसी थर्मामीटर की बात कर रहा हूं मैं। थर्मामीटर का नाम बहुत अच्छे से सुने हैं। थर्मामीटर क्या करता है? हीट को मेजर करता है। यस, थर्मामीटर हीट को मेजर करता है। यही थर्मामीटर थर्मोस्टेट नाम के थर्मोकपल यहाँ लिखा है, जो कि हम लोग एक पाइप के अंदर डाल देते हैं जो मेजर करता है। आ, उसमें थर्मामीटर जैसे डिवाइसेस लगे होते हैं और वो मेजर करता है कोल्डनेस या हॉटनेस को, यानी टेम्परेचर को मेजर करता है, ठीक है। तो एक प्रकार का सेंस ना किया जी, जैसे पानी कितना गर्म है कैसे तुम जानते हो? जो जब अंगुली डालते हो तो तुमको महसूस होता है कि हाँ पानी गर्म है या पानी ठंडा है। तो भाई क्या हुआ, तुम्हारे बॉडी में न्यूरॉन है जिससे तुम सेंस करते हो। सेंस अगर तुमको कुछ चुट्टी काट रहा है, तुमको पता ही नहीं चलेगा कि कौन चुट्टी काट रहा है, क्या कर रहा है, सेंस नहीं है, तुम सेंसलेस हो गए। सेंस का मतलब होता है, ठीक है, कि पर्टिकुलर उसकी प्रॉपर्टी के बारे में बताना। तो मैं बताया क्या कि पानी गर्म है तो पता कैसे चलेगा, तो वो बताएगा थर्मोकपल, हीट एनर्जी गेन करेगा और वो दे देगा आगे। सुनिए कंट्रोल एलिमेंट को, अगला कौन है? कंट्रोल एलिमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। मैंने अभी आपको दो चीजें, दो चीजों के बारे में बताया, एक का नाम रखा एक्शन एलिमेंट, दूसरा का नाम रखा सेंसिंग एलिमेंट, तीसरा आपके पास आ रहा है उसका नाम है कंट्रोल एलिमेंट। कंट्रोल एलिमेंट कुछ करता नहीं है, सेंसर को बोलता है भाई तुमको, तुमको क्या समझ में आया बताओ हमको, क्या समझ में आया बताओ हमको। तो कंट्रोल एलिमेंट का काम है सेंसर से सेंस, सेंसर से इंफॉर्मेशन लेना। भले सुन, सुनो, कंट्रोल एलिमेंट कंट्रोल तो करता है, लेकिन कंट्रोल कैसे करता है सर? सेंसर से पहले सें-, सेंसर से पूरा इंफॉर्मेशन ले लेता है। सेंसर क्या करता है, तुमने अंगुली डाला था पानी में, तुमको गर्म लगा, हाँ, तो उससे इंफॉर्मेशन लिया इसमें इतना टेम्परेचर है। अब वो इंफॉर्मेशन किसको देगा? कंट्रोल एलिमेंट को। आप सोचो, जैसे मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, अभी ही मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, अभी ठंड की मौसम है, अभी स्नान करने हम लोग जाते हैं तो हम लोग के पानी, बाल्टी में पानी होता है, तो गर्म पानी होता है, तो पहले तुम अंगुली डालते हो तो तुम्हारा पानी गर्म, ज़्यादा गर्म लगता है, तो तुम्हें पता है कि वो तुम्हारे सेंस क्या ज़्यादा गर्म है, यानी कि वो इन्फॉर्मेशन किसको दिया। हम अभी अपना एग्जाम्पल ले रहे हैं, एक ऑटोमेटेड सिस्टम हम भी हैं, ठीक है, तो हम अपने दिमाग में भेजे, ठीक है, कंट्रोल एलिमेंट को, भाई कंट्रोल एलिमेंट कंट्रोल करो, इतनी गर्म पानी से नहाओगे तो जल जाओगे। Then again फिर तुमको इंफॉर्मेशन, इसके अंदर एक इंफॉर्मेशन रहता है प्रोग्राम, जो लास्ट में है, जो पढ़ेंगे, डिसीजन एलिमेंट और प्रोग्राम। डिसीजन एलिमेंट पहले, डिसीजन एलिमेंट क्या हो गया कि डिसीजन लेगा करना क्या है, करना क्या है, भाई गर्म पानी है तो गर्म पानी से नहाओगे तो नहीं, तो फिर डिसीजन आता है नहीं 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 नहीं, इसमें और कोल्ड मिलाएंगे, ठंडा, तो जाके यानी वो एक उस, उसका प्रोग्राम किया रहता है कि कोल्ड मिलाएंगे, कितना कोल्ड पानी मिलाएंगे कि वो फिर नॉर्मल हो जाए। मैं इसे पूरा नहीं बता दिया अभी तुरंत, अभी और पढ़ेंगे। मैं एक एग्जाम्पल सेट किया एग्जैक्टली इन सब का मतलब क्या होता है, ठीक है। एक ऑटोमेटेड सिस्टम बनाने के लिए पांच अलग-अलग एलिमेंट हैं, पांचों एलिमेंट को हम लोग एक-एक करके समझ रहे हैं, जिसमें कि कंट्रोल एलिमेंट है। पढ़िए कंट्रोल एलिमेंट को। Control element use information provide by the sensing mechanism. Sensing mechanism मतलब सेंसिंग मैकेनिज्म से सारा इंफॉर्मेशन कंट्रोल एलिमेंट को मिलता है। To regulate the action element of system, मतलब उस सिस्टम को चलाने के लिए इंफॉर्मेशन जरूरी है। अगर आप इंफॉर्मेशन नहीं देंगे तो चलाएगा कैसे, किस क्या करके चलाएगा, कितना, कोई भी चीज को चलाने का मतलब ऑपरेट करना। अगर उसको, अगर आप उसको इंफॉर्मेशन नहीं देंगे तो उस अनुसार से कैसे। अभी मेरा ड्राइवर ही मेरी गाड़ी में बैठता है तो बोलता है कि नहीं, अ, कहाँ चलना है सर, हम उसको इंफॉर्मेशन नहीं देंगे तो गाड़ी कहाँ चलाएगा, सोच के चलिए, ठीक है। तो एग्जैक्टली, ठीक है, आ, तो क्या हुआ कि यहाँ पर कि अगर इन सेंसिंग एलिमेंट सेंस करता है और वो अपना इंफॉर्मेशन कंट्रोल एलिमेंट को देता है। कंट्रोल एलिमेंट देखिए, for example we take a valve, माने वाल्व हम लोग लेते हैं, वाल्व समझते हो, आ, नल देखे हो, नल, नल में देख तो पानी खोलते हो तो पानी गिरने लगता है, बंद करते हो तो पानी बंद हो जाता है, यस, तो वाल्व है एक प्रकार का, ठीक है। Open to open allowing a liquid to flow into the tank, tank में पानी जाने के लिए तुम उसको ओपन करते हो, और क्लोज it stop flowing, मतलब उसको बंद करने के लिए, उसका पानी का फ्लो बंद करने के लिए तुम स्टॉप कर देते हो। तो जो वाल्व है एक प्रकार का, एक प्रकार का कंट्रोल एलिमेंट है जो पानी को नियंत्रित कर रहा है पाइप से, यस पाइप से। अरे सुनो ना जी, इसके पहले भी एक एग्जांपल लिए थे हम लोग, पाइप वाला ही, पाइप वाला ही लिए थे, हीट चेंज कर रहा है टेम्परेचर को। और यहाँ भी हम लोग एक एग्जांपल लिए थे, एक thermocouple inserted in a pipe, pipe वाला ही एग्जांपल सब ले रहे हैं, समझ में आ रहा है। पाइप के अंदर हम लोग गर्मी पता कर लिए, कितना ठंडा कितना गर्मी, और गर्म पानी हमें फ्लो कराना है तो कितना मात्रा में फ्लो कराना है, तो उसके लिए तुम पाइप नल खोलते हो, नल खोलते हो ना, यस नल खोलते हो। तो नल कब खोलोगे कब बंद करोगे, ये डिसीजन कंट्रोल एलिमेंट लेगा, ठीक है, और, अ, इंफॉर्मेशन कौन देगा, सेंसिंग एलिमेंट, यस। तो सेंसिंग एलिमेंट और कंट्रोल एलिमेंट एक दूसरे के सह-, साथी हो गए। आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट है हमारे पास डिसीजन एलिमेंट। डिसीजन एलिमेंट बहुत जरूरी है, इसके बिना तो काम चलेगा ही नहीं। डिसीजन लेने वाला एक तत्व, यानी ऑटोमेटेड सिस्टम में डिसीजन लेने वाला तत्व, ऑटोमेटेड सिस्टम में डिसीजन लेने वाले को हम लोग डिसीजन एलिमेंट बोलते हैं। क्वेश्चन पढ़िए इसको, मतलब क्वेश्चन बोल रहे, सॉरी, पढ़िए। In automated system decision making is performed either by computer, अपने से डिसीजन नहीं लेता है यार, एकदम इसमें सिस्टम बने हुए हैं और डिसीजन लेगा। डिसीजन मतलब कोई भी काम करने के लिए यस नो, कभी कोई होता है ना कि डिसीजन लेना है तो फाइनली डिसीजन लेगा कौन? डिसीजन आपका दिमाग लेता है आपके काम के लिए, यस, जो भी करना है वही डिसीजन लेता है, उसी के अकॉर्डिंग तुम सोच के करते हो। कोई भी काम दे दिए टास्क तो डिसीजन लेना पड़ता है, ठीक है। Automated system decision making perform either by a computer such as thermostat और by programmed stored in a memory of, ठीक है, कंप्यूटर। कंप्यूटर के मेमोरी में प्रोग्राम स्टोर रहता है, उसी के द्वारा डिसीजन लिया जाता है। यस, इसके बिना डिसीजन पॉसिबल ही नहीं है। अगर आप सोचिएगा कि डिसीजन ले ले अपने से, तो हम लोग ह्यूमन बींग्स हैं, हम लोग ले सकते हैं, हमारे में भी प्रोग्राम स्टोर्ड है, उसी से डिसीजन लेते हैं जी, यस, उसी से डिसीजन लेते हैं, डिसीजन, ठीक है, ओके। दूसरा है प्रोग्राम, लास्ट है प्रोग्राम। प्रोग्राम बिना प्रोग्राम के तो दुनिया का कोई ऑटोमेटेड सिस्टम काम ही नहीं करेगा। एक तरह से समझिए ये इसकी, इसको सांस है, इसके बिना सांस नहीं रहता है तुम्हारे शरीर में तो तुम मरे हुए मर ही जाओगे। तो ऑब्वियस सी बात है, किसी में प्रोग्राम नहीं रहेगा तो वो ऑटोमेटेड सिस्टम काम ही नहीं करेगा। ऑटोमेटेड सिस्टम कितना स्पीड पे काम करना है, क्या काम करना है, कैसे काम करना है, ये सारी जानकारी हमें प्रोग्राम देता है। Program, program of a automated system include both process and command information. पढ़िए अच्छे से, कमांड इंफॉर्मेशन को भी देता है भाई। कमांड का मतलब ए चालू हो जाओ, ए बंद हो जाओ, ठीक है। तो हम मुंह से बोल रहे हैं, ये मशीन इंफॉर्मेशन देता है अपने सिस्टम को, अपने सिस्टम को, ठीक है। इतना प्रोडक्शन रेट करो, इतना फास्ट स्पीड करो, इतना स्लो करो, वो प्रोग्राम्ड रहता है, ठीक है। बिना प्रो, तो कमांड इंफॉर्मेशन और प्रोसेस दोनों काम कराता है बाबू। कमांड इंफॉर्मेशन और प्रोसेस, क्या क्या मैंने बोला? कमांड इंफॉर्मेशन और प्रोसेस, ठीक है। तो कमांड इंफॉर्मेशन और प्रोसेस के लिए हम लोग प्रोग्राम यूज करते हैं। Process information contains data that indicate how the various component of a system have to function. बड़ी अच्छे से पढ़िए, ध्यान से सुनिएगा। प्रोसेस इंफॉर्मेशन कंटेन्स डेटा, जो भी प्रोसेस इंफॉर्मेशन आया उसमें डेटा रहता है, वो बताता है कि कैसे कोई कंपोनेंट कितना और कैसे काम करेगा, ठीक है। Have function of in order to achieve desired result, और एक डिजायर, डिजायर्ड रिजल्ट मतलब हम जिस काम के लिए उस मशीन को लाए हैं वो पूरा वर्क कैसे करेगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा प्रोग्राम सिस्टम है। जैसे मैं एग्जांपल दे रहा हूं, मैं एक नट बोल्ट बनाने वाली कंपनी में गया तो वहां देखा कि नट बोल्ट बन रहा है, डायमीटर सेट कर दिया गया, ठीक है, उसमें रॉ मटेरियल डाल दिया गया और उसके बाद, ठीक है, अब रॉ मटेरियल डाल दिया गया। अब उसके बाद एक प्रोग्रामिंग सिस्टम डाल दिया कि एक घंटे में एक हज़ार नट बनेगा, ठीक। उस अनुसार से मशीन अपने आप को रेगुलेट करना शुरू कर दिया। कट कुट करके ठीक एक घंटे के बाद एक हज़ार नट, ठीक है, जो हम लोग नट और बोल्ट यूज करते हैं, वो नट बन करके तैयार होके आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा एक ऑटोमेटेड सिस्टम काम करता है। किसी भी ऑटोमेटेड सिस्टम को बनाने के लिए हम लोग मुख्यतः पाँच मेन एलिमेंट का प्रयोग करते हैं और उन पाँचों एलिमेंट का नाम मैंने आपके सामने रखा। पहला नाम है एक्शन एलिमेंट, दूसरा नाम है सेंसिंग एलिमेंट, तीसरा नाम है कंट्रोल एलिमेंट, चौथा नाम है डिसीजन एलिमेंट और चौथा नाम है प्रोग्राम एलिमेंट। इन पांचों, पांचों का नाम आप याद रखेंगे। इन पांचों को मिला दीजिएगा तो एक कंट्रोल सिस्टम यानी ऑटोमेटेड कंट्रोल सिस्टम बन जाएगा, यानी अच्छे से एक ऑटोमेशन का निर्माण हो जाएगा, ठीक। तो इन्हीं को और आगे डिटेल पढ़ते हैं। चलिए, ठीक, तो इसको अच्छे से नोट कर लीजिए बढ़िया से, पहले आप एकदम अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए। पहले इसको एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि नोट्स करने के लिए ज़रूरी है। अगर आप अपने से लिखेंगे तो नोट्स बन जाएगा, बहुत बढ़िया से नोट्स बन जाएगा। चलिए, अब आप बोलेंगे सर आगे क्या, इसके बाद क्या? अरे अभी अभी बहुत सारा टॉपिक बाकी है। अब अगला जो टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे उसका नाम है types of automation. Types of automation, क्या मैंने बोला? टाइप्स ऑफ ऑटोमेशन, ये हम लोग पढ़ने वाले हैं। ऑटोमेशन कितने प्रकार के होते हैं, जो हम लोग अभी ऑटोमेशन पढ़ रहे हैं वो कितने प्रकार के होते हैं? तो मुख्यतः तीन प्रकार के ऑटोमेशन देखने को मिलता है। एक है फिक्स्ड ऑटोमेशन, पढ़ चुके हैं होंगे तो ठीक है, नहीं पढ़ चुके होंगे तो मेरी बात सुनिए। पहला ऑटोमेशन का नाम है फिक्स्ड ऑटोमेशन, दूसरा ऑटोमेशन का नाम है प्रोग्रामेबल ऑटोमेशन और तीसरा ऑटोमेशन का नाम है फ्लेक्सिबल ऑटोमेशन, ठीक है। तो इसी को, जिसमें फिक्स्ड ऑटोमेशन को हम लोग हार्ड ऑटोमेशन बोलते हैं और लास्ट वाला जो फ्लेक्सिबल है उसको हम लोग सॉफ्ट ऑटोमेशन बोलते हैं। तो बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। ऑटोमेशन के प्रकार, टाइप्स ऑफ ऑटोमेशन तीन तरह के होंगे, ठीक है। तीनों को पढ़िए। अगले लेक्चर में हम लोग इसी टॉपिक पे बात करेंगे, यानी टाइप्स ऑफ ऑटोमेशन। चलिए, तो ये लेक्चर को अच्छे से नोट डाउन कीजिए, ठीक है, बढ़िया से नोट डाउन कीजिए। मैं इसको मिटा देता हूँ एक बार स्क्रीनशॉट लेने के लिए आप लोगों को, ठीक है। चलिए, ये आपका यहाँ पर रब हो गया और अब आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और अच्छे से नोट डाउन कीजिए, ठीक। चलिए, इस लेक्चर में इतना ही। Thank you, thank you very much.